Good morning, welcome to सिविलGyan। आप सभी का सिविलGyan में स्वागत करते हैं। तो अब बचे हुए ज़्यादा दिन नहीं बचे हुए हैं, तो मैंने सोचा एक सीरीज स्टार्ट करता हूँ जिसका नाम रखता हूँ फतेह सीरीज, जिसका मतलब होता है एग्जाम को फतेह करना। तो लास्ट फिफ्टीन डेज के अंदर इस मिसलेनियस टॉपिक में अंतर्गत हम उस टॉपिक को डिस्कस करेंगे कि जैसे आप लोग मॉक टेस्ट देते हो तो मॉक टेस्ट देने के बाद, अ, उसमें fifty to sixty percent question आपको आते हैं या आप इतना क्वेश्चन कर पाते हो। इसमें से ही दस बारह क्वेश्चन जब गलत हो जाते हैं तो आपके नंबर अंडर फिफ्टी आना शुरू हो जाता है। तो अब वो अंडर फिफ्टी नहीं आएगा। अगर जो thirty to forty percent question जो अनभिज्ञ हैं, जिसको आप नहीं जानते हो, तो उन्हीं क्वेश्चन को लेकर आए हैं, उनके टॉपिक को लेकर आए हैं मॉक टेस्ट से हम, तो इसको हम रोज़ाना पंद्रह दिन तक कर लेंगे तो आपका नंबर एग्जाम में काफ़ी बूस्ट देखने को मिलेगा। और साथ साथ आपको सम-, समझाता चलूँ, बताता चलूँ, ये चलूँगा कि आपको अब लास्ट टाइम पे घबराना नहीं है। अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस, एक, अ, दृढ़ संकल्प होना चाहिए कि हाँ आपका नहीं निकलेगा तो किसका निकलेगा। ये दृढ़ संकल्प जब आपका रहेगा तो आप डेफिनेटली काम कर पाओगे। तो चलो इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, अगर आप वीडियो समझ में आती है, वीडियो को लास्ट रुकिए कि हाँ ये कंसेप्ट जो मैं शुरू कर रहा हूँ ये सही है कि गलत है, उस हिसाब से आप वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा। आगे बढ़ते हैं। जैसे होता क्या, आप कोई क्वेश्चन देखते हो, क्वेश्चन देखने के बाद, अ, टेक्स्ट बुक में आपने टेक्स्ट क्वेश्चन दे दिया, पर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन, जैसे ये क्वेश्चन नंबर एक मैं ले लेता हूँ कि if a glass is made of pure silica then it will be. अगर कोई ग्लास है पूरी तरीके से सिलिका से बना हुआ है तो उसके अंदर क्या होगा, ऑप्शन दे देता है इनसॉल्यूबल होगा वाटर में, कंप्लीटली सॉल्यूबल होगा या पार्शली सॉल्यूबल होगा या ऑल the are wrong होगा। तो जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको आंसर नहीं पता होता, तो आप, अ, ऐसे क्वेश्चन का कंसेप्ट नहीं पता होता तो आप तब भी करने की कोशिश करते हो। जाहिर सी बात है आप करने की कोशिश करोगे। तो मान लीजिए आपने लगा दिया इनसॉल्यूबल इन वाटर, पर उसका आंसर होता है कम्प्लीटली सॉल्यूबल इन वाटर। जो भी आपके ग्लास अगर होगा प्योर सिलिका से बना होगा तो उसकी खासियत होती है कि पूरी तरीक़ा से वाटर में वो सॉल्यूबल होगा। अब आप ये कर देते हो पर आपको लगता है मेरा गलत हो गया, पर आप ये देखिए यहाँ पे साथ साथ नीचे ये भी लिखा होता है कि कितने परसेंट, अगर हंड्रेड परसेंट लोग इसको टेस्ट दे रहे हैं तो इसमें कितने परसेंट लोगों का सही हो रहा है, दस परसेंट ग्यारह परसेंट लोगों का सही हो रहा है। तो आप लोग साथ में बताना चलूँ कि अगर आपको कोई क्वेश्चन करते हो, अगर अंडर फिफ्टी मतलब फिफ्टी परसेंट से कम ही लोग उसको सही कर पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई घबराने की बात नहीं है। या थर्टी परसेंट से कम लोग कर पा रहे हैं तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। अगर आपकी इच्छा हो तो उस क्वेश्चन को अपने शॉर्ट नोट्स में नोट कर लीजिए और इन फ्यूचर कभी कहीं पे आए तो आप उसको सही कर पाओगे, क्योंकि आप उस अपने शॉर्ट नोट को रिवाइज करते रहोगे। और अगर आप ना भी करो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि इतना परसेंट अगर कोई क्वेश्चन ऐसा हो जाता है, जैसे कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन है आया, जैसे सिंपल क्वेश्चन आ गया कि साउंडनेस टेस्ट हम लोग जो करते हैं तो उसके लिए कौन सा अपरेटस यूज किया जाता है, यहाँ लिख दे दिया कि ड्यू टू लाइम ओनली या लाइम की वजह से, तो यहाँ लिख दिया Le Chatelier flask, Le Chatelier, Le Chatelier apparatus flask तो गलत हो जाएगा, और फिर ऑटोक्लेव लिख दिया, फिर यहाँ पे लिख दिया कि विकार्ड अपरेटस, फिर यहाँ लिख दिया आपका साउंडनेस टेस्ट के लिए हम लोग जो है यहाँ पे स्लम्प टेस्ट। तो अगर आपने यहाँ जल्दबाजी में साउंडनेस को आंसर स्लम्प कर दिया तो ये ब्लंडर है, क्योंकि ऐसे नंबर अगर आपने ऐसी गलती कर दी, क्योंकि ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आप देखोगे तो कम से कम अस्सी टू एट्टी फाइव परसेंट लोग इसको सही करके आएंगे। तो मेरा कहने का मतलब है अगर किसी क्वेश्चन में परसेंटेज ऑफ करेक्ट का आंसर मतलब पचास परसेंट से ज़्यादा जा रहा है और आप उस क्वेश्चन को गलत कर रहे हो तब गड़बड़ है। गड़बड़ मतलब तब क्या है कि आप सिलेक्शन की फहरिस्त से सिलेक्शन की जो लिस्ट है जिसमें आता है नाम सबका, उससे बाहर चल रहे हो, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को होता क्या है, अमूमन हम लोगों का क्वेश्चन यही गलत होता है और हम घबराते किसमें, इस क्वेश्चन को लेकर के कि जिसको दस ही परसेंट लोग सही कर पा रहे हैं। तो इस बात को जहन से में रखिए और आगे काम करिए, देखिए काफ़ी आपको फ़ायदा इसको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नया बना है, transport crystal of quartz known as. अब जो क्रिस्टल क्वार्टज का जो ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? अब इसका आंसर होता है रॉक क्रिस्टल के नाम से जानते हैं। अब इस क्वेश्चन को अगर आपने टेक्स्ट बुक में किया है तो आपको ये दिमाग में रहेगा कि इसका रॉक क्रिस्टल आंसर होता है, पर इसको भी उनतीस परसेंट लोग ही सही कर पा रहे हैं। तो आप अपने इसको शॉर्ट नोट्स में लिख लीजिए ना, तो ये कभी अगर मान लो बाय the way exam में भी आ जाए तो आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, sedimentary rock mainly compose of minute mineral fragment and crystal less less than two micron in diameter of clay grade particle is categorize. तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, पर इसको भी देखो लोग थर्टी परसेंट लोग ही सही कर पाए हैं। ठीक है, तो मैं क्वेश्चनों को ला करके ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको किस क्वेश्चन को संज्ञान में लेना है, किस क्वेश्चन को हल्के में लेना है और किस क्वेश्चन को किस नज़रअंदाज से करना है, ताकि आप घबराएं नहीं लास्ट टाइम पे। तो अगर आपको पता है कि जो रॉक्स होती है, रॉक का क्लासिफिकेशन किया गया है, एक आपकी आर्जिलेसियस रॉक होती है, एक आपकी सिलेसियस होती है, एक आपकी कैल्सियस होती है। तो उसी में जो क्ले पार्टिकल होता है उसको हम लोग आर्जिलेसियस रॉक कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा। और आपको सभी को पता है, साइज़ तो आपको पता ही होगा, greater than three hundred M M, अस्सी से तीन सौ M M, four point seven five से अस्सी एम एम, ये फोर पॉइंट सेवन अस्सी एम एम, अस्सी से लेकर के seventy five micron, seventy five micron से दो micron, less than two micron क्या होता है, क्ले होता है। तो यही क्ले के बारे में कहा गया है, less zero point zero two का चेंज करोगे तो क्ले में आएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। ठीक है, अब यहाँ देखो सॉइल का कंसेप्ट भी घुस रहा है, मतलब सॉइल का ही दो कंसेप्ट चीज़ें आ रही हैं, एक आपका सॉइल क्लासिफिकेशन आ रहा है, एक आपका रॉक का कंसेप्ट आ रहा है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी और ऐसे क्वेश्चन अगर आप गलत करते हो तो थोड़ा दिक्कत है। अभी मैं टॉपिक भी बताऊंगा, घबराए नहीं, अभी आपका टॉपिक भी आएगा जिस टॉपिक को हम बात करने वाले हैं, क्योंकि मैं उन क्वेश्चनों के बारे में थोड़ा आपको बता देना चाहता हूँ ताकि आपको थोड़ा वो रहे। जैसे ये है splitting diameter of the splitting tensile test. आपको पता है कि जब हम लोग कंक्रीट की टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट निकालते हैं उसके लिए दो टेस्ट करते हैं, एक आपका फ्लेक्सरल टेस्ट होता है, दूसरा आपका होता है स्प्लिटिंग टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट होता है। तो उसमें पूछा कि डायमीटर स्पेसिमेन कितना मिनिमम से मिनिमम होना चाहिए जो आपका डायमीटर यूज किया जाता है, तो वो आपका होता है फोर्टी फाइव एम एम होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहीं से भी पूछता है कि जो हम लोग, अ, tensile test, अ, स्प्लिटिंग टेंसाइल टेस्ट करते हैं, तो आपको पता है कि यहाँ पे एक फार्मूला यूज होता है two P upon pi D L, सबको पता होगा ये फार्मूला, ठीक है। Splitting spoon sampler splitting tensile test का होता है। एक चीज़ और यहाँ बता देना चाहता हूँ, वो है आपकी साइज जो पूछता है यहाँ से, वो पूछता है फ्लेक्सियल टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट का। तो फ्लेक्सियल टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट का आप देखोगे तो उसका साइज होता है one fifty into one fifty into seven hundred M M. ये फ्लेक्सियल टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट के लिए होता है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये two P pi D L minimum minimum forty five M होना चाहिए। अब इसको भी लोगों को वैल्यू नहीं याद है या नहीं चीज़ें उनको क्लियर है, तो इसको फोर्टी फिफ्टी परसेंट लोगों ने सही किया है, राइट आंसर किया है। तो आप इसको अपने शॉर्ट नोट्स में जहाँ ये अपना कोई हैंडबुक हो, जहाँ पे ये चीज़ें वैल्यू दे रखी हो, उसी के आसपास लिख लीजिए, ताकि आपके एग्जाम में अब नंबर कैसे बढ़ता है टेस्ट सीरीज में। बहुत से लोग परेशान होते हैं, नंबर नहीं बढ़ रहा है, नंबर नहीं बढ़ रहा है। नंबर यहीं से बढ़ेगा ना। आप जब लोग ऐसे क्वेश्चन को नोट्स करेंगे और उनको रिवाइज करोगे, जब कभी एग्जाम के सामने आपके सामने आएगा तो आप सही कर पाओगे। आप ये आपको लग रहा है कि इतने परसेंट लोगों ने जो सही किया है तो वो क्या मतलब ऐसा थोड़ी सही है, कहीं उन्होंने क्वेश्चन देखा होगा। भाई देखो, कोई भी इस संसार में जो आया है वो पहले से ही सब कुछ करके नहीं आया है, वो ही आकर के सब कर रहा है। तो ऐसा समझ के आप काम करो, आप भी इन्हीं में से हो, बस आपको अपने आप को ये अपनी शक्तियों को अपना प्रयास करना है और फिर जा कर के यहाँ खेलना है। इस बात को ध्यान रखो और काम करो, हो जाएगा। अब यहाँ कुछ चीज़ आपको दिखा देता हूँ जो कि एग्जाम में आते हैं, तो उनको एक बार रिवाइज कर लीजिए। जैसे कि क्वेश्चन पूछता है कि टाइप ऑफ वर्क और उसके बाद कौन सा रिकमेंड किया जाएगा वहाँ पे आपका, अ, अ, जो है क्या कहते हैं सैंपल कौन सा आपका यूज होगा। तो पहला है आपका कि अगर मान लो कि आप ऑर्नामेंटल वर्क कर रहे हैं तो उसके लिए आप क्या यूज़ करो। ऑर्नामेंटल वर्क होता है मतलब सजावटी कारोबार, तो मार्बल हो गया, उसके लिए क्लोज ग्रेन सैंडस्टोन हो गया, तो ये चीज़ें आप यूज़ करते हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ डोम्स वगैरह में एंड आर्चेज में आपका यूज होती है। अगर मान लो कहीं पे आप हैवी इंजीनियरिंग वर्क कर रहे हैं, मतलब इंजीनियरिंग वर्क है हैवी है, तो आप ग्रेनाइट का यूज़ करेंगे। आर्चेज में किसका, फाइन ग्रेन सैंडस्टोन का यूज़ करोगे, ठीक है। रेलवे बैलास्ट में हम लोग जनरली कोर्स ग्रेन सैंडस्टोन या क्वार्ट्जाइट का यूज़ करते हैं। इलेक्ट्रिकल स्विच बोर्ड जब बनाते हैं तो हम स्लेट मार्बल का यूज़ करते हैं। तो जिन भाई के पास ये डेटा ना हो, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अपने कॉपी में नोट कर लीजिए कि हाँ ये क्वेश्चन आता है भाई, कई बार आता है ये। अब ये कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं ये आपको बता देता हूँ। ये कभी-कभी आपको मैच द फॉलोइंग में देखने को मिल जाएगा। एक तरफ दे देगा टाइप ऑफ वर्क, एक तरफ दे देगा स्टोन, तो यहाँ मैच करने के लिए दे देगा किसका संबंध किससे होगा। एक तो आपका दे सकता है कि सिंपल क्वेश्चन में मतलब हाईवे हाईवे इंजीनियरिंग वर्क हो रहा है तो आप क्या यूज करोगे, ऑप्शन देगा ग्रेनाइट, बेसाल्ट, सैंडस्टोन, ऐसे दे देगा। तो यहाँ से दो तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आप अगर इसको ना पता हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है जो ब्रिक से क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब हमारा टॉपिक शुरू हो चुका है जो ब्रिक का, ये सबको पता है, पर यहाँ भी लोग गलती कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए पूछता है क्वेश्चन कि एल्यूमिना का काम क्या करता है, तो ये प्लास्टिसिटी को इम्पार्ट करता है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछता है कभी-कभी कि अगर मान लो एल्यूमिना एक्सेस में हो जाए, मतलब एल्यूमिना की मात्रा इतनी होनी चाहिए और काम करेगा प्लास्टिसिटी का, अगर एल्यूमिना एक्सेस मात्रा में होगा क्या करेगा, तो अगर मान लो एल्यूमिना एक्सेस मात्रा में हो जाता है तो वार्पिंग हो जाती है। जैसे ही मान लीजिए आपकी ब्रिक बनी, <coughs> ठीक है, ये आपकी ब्रिक है, और ब्रिक बनने के बाद जैसे ही ये आपका मोल्ड से बाहर आया और जब इसको हम लोग बर्निंग प्रोसेस में लेके जाते हैं तो अगर एल्यूमिना अगर इसमें एक्सेस मात्रा में होगा तो ये वार्प ऐंठ जाएगी, मतलब जैसे आपकी ब्रिक है तो ये ब्रिक ऐसे हो जाएगी, ऐसे ऐसे, मतलब अजीब ढंग से हो जाएगी। तो ऐसे ब्रिक आप अपने घर में खरीद के लेकर लाना पसंद करोगे? नहीं करोगे ना। तो ये एल्यूमिना के एक्सेस से होता है, तो इसलिए कंपोजिशन बीस से तीस परसेंट रखते हैं। इसका परसेंटेज ही कभी कभी पूछ लेता है। तो इसको याद करने का तरीका क्या है, S A L I M, Salim, सबको पता होगा, सब बच्चे बच्चे को। सिलिका पचास साठ परसेंट होता है, एल्यूमिना बीस से तीस परसेंट, फिर लाइम आपका होता है, फिर आपका आयरन ऑक्साइड होता है, फिर आपका मैग्नीशिया होता है। अब आजकल क्वेश्चन यहाँ से ना पूछता है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन कहाँ से पूछता है उसको मैं दिखाना चाहता हूँ। क्वेश्चन ये पूछता है कि मैग्नीशिया अगर मान लो, मैग्नीशिया का काम क्या होता है, येलो टिंट कलर, ब्रिक को येलो टिंट कलर देता है, ये क्वेश्चन। तो यहाँ जनरल अमूमन इसको लोग याद रखते हैं, पर इन चीज़ों को मैग्नीशिया आयरन ऑक्साइड को लोग भूल जाते हैं। तो मैग्नीशिया भी याद रखना है, येलो टिंट कलर देता है ब्रिक को, ब्रिक का जो येलो टिंट कलर होता है वो मैग्नीशिया देता है, ठीक है। और इम्पार्ट करता है red brown grey colour strength को ये आयरन ऑक्साइड करता है, प्रिवेंट करता है क्रैकिंग एंड श्रिंकेज को लाइम करता है। और जो ब्रिक की, जैसे आप ये ब्रिक देखते हो, ये ब्रिक आप देखते हो, इस ब्रिक की जो यूनिफॉर्म शेप होती है, जो आप ये शेप देख रहे हो ब्रिक की, ये आपकी उन्नीस, ये नौ, ये आपकी नौ, तो ये आपकी जो ब्रिक की शेप होती है, इसी ब्रिक के शेप को हम लोग जो यूनिफॉर्म शेप में रखते हैं वो सिलिका की वजह से रख पाते हैं। अगर सिलिका की मात्रा अधिक हो गई तो ब्रिक आपकी ब्रिटाइल नेचर की हो जाती है, इस बात को ध्यान रखना। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो अब लास्ट टाइम पे ऐसे टॉपिक पे ध्यान रखो, ऐसे टॉपिक को रिवाइज कर लो। जितना चीज़ें मैं बता रहा हूँ आज की वीडियो में, आप अगर अपने नोट्स में रखे हो तो ठीक है, नहीं रखे हो इस चीज़ों को वहाँ पर एड ऑन करो और उनको रिवाइज करो एक बार। तो आगे बढ़ते हैं, और यही ब्रिक से ही, ब्रिक से क्वेश्चन क्या बनता है, ब्रिक से क्वेश्चन बनता है, चलो एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम लोग।
ऐसे टाइम लगेगा, ऐसे मैं रफली बना देता हूँ। जैसे कि आपकी ये ब्रिक होती है, तो ये आपकी ब्रिक है। अगर ब्रिक का इतना पार्ट इधर हाफ स्ट्रेचर हाफ हेडर दोनों अगर कट जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग फिगर से हम समझा देंगे, पर अभी समझ लेते हैं किंग क्लोजर, ये वाला क्वेश्चन बनता है किंग क्लोजर। फिर यहाँ पे अगर आपका ब्रिक का ये पूरा पूरा पार्ट कट जाए, इसको हम लोग क्वीन क्लोजर बोलते हैं। तो ये दो क्वेश्चन तो याद ही रखो, किंग क्लोजर क्वीन क्लोजर। कभी कभी इसमें भी गलती हो जाती है, कन्फ्यूज हो जाती है एग्जाम में बैठने से। क्यों? क्योंकि हम लोग रिवाइज ज़्यादा नहीं हो पाता, दिमाग में आता है कि यार इधर होता है कटिंग, इधर होता है कटिंग, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब यहाँ जो मैं चीज़ें बता रहा था आपको, ये चीज़ें हैं कि अगर आपकी ब्रिक ब्रिटाइल नेचर की है जाती है, मतलब कि बहुत ज़्यादा ब्रिक के अंदर अगर सिलिका की मात्रा हो जाएगी एक्सेस की वजह से, तो आपका ब्रिक ब्रिटाइल हो जाएगा। श्रिंकिंग एंड वार्पिंग कर जाता है, जब आपका एल्युमिना अधिक मात्रा में होगा तो श्रिंकेज एंड वार्पिंग हो जाती है। अगर लाइम अधिक मात्रा में हो गया तो cause the brick melt, melt पिघल जाती है, मतलब कि जो ब्रिक आपकी होती है, जैसे आपकी ब्रिक है तो ये पिघल जाएगी, पिघल के ऐसे कुछ मतलब ऐसे बन जाएगी, पिघल जाएगी ब्रिक ये आपकी। और ये make brick dark blue and blackish, जो आपका आयरन ऑक्साइड होगा अगर वो अधिक मात्रा में मतलब अपनी प्रॉपर्टीज़ के अंदर है तो वो इम्पार्ट कर रेड, रेड कलर को और स्ट्रेंथ देता है। अगर वो बहुत ज़्यादा एक्सेस मात्रा में हो गया तो उसके वजह से डार्क हो जाती है, ब्लू एंड ब्लैकिश कलर में आपकी हो जाती है। क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम होता है, यहाँ से कि येलो टिंट कलर कौन देता है ब्रिक को, मैग्नीशिया देता है। और डिकी ऑफ ब्रिक किस वजह से होता है आपका, मैग्नीशिया की वजह से होता है आपका decay of the brick. Decay of the जो ब्रिक आपका होता है मैग्नीशिया की वजह से आपका होता है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं और तो ब्रिक वाले चैप्टर से काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। अब जैसे ये आपका टिम्बर का क्वेश्चन है, टिम्बर का क्वेश्चन है, टिम्बर में ये चीज़ें आती हैं बहुत ज़्यादा, जैसे कि कन्वर्जन डिफेक्ट होता है, अब कपिंग है, बोइंग है, चक है, नोट्स है। तो आपने देखा होगा कभी कभी सुनता है कन्वर्जन डिफेक्ट है, फिर अभी आपका फंगाई की वजह से हो रहा है, या फिर आपकी जो टिम्बर में हो रहा है वो नेचुरल फोर्स की वजह से हो रहा है, या फिर आपका टिम्बर में मतलब ये टिम्बर से क्वेश्चन पूछता है, जैसे टोर्न गेन का भी क्वेश्चन पूछता है, टोर्न गेन क्या है, ये सारी चीज़ें कन्वर्जन वाला है। तो इन वाले टॉपिक को आप एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं कपिंग, कपिंग के टर्म को लेकर आया हूँ। Unequal shrinkage in the radial and tangential direction, उसको कपिंग कहते हैं। बोइंग में क्या होता है, cause by grain irregularities in the board and can be limited by proper stacking, उसको बोइंग कहते हैं। चेक में क्या होता है, स्मॉल कभी कभी क्वेश्चन पूछता है यहाँ से, जैसे कि अब अभी, अभी हाल ही में डी डी ए जे का जब एग्जाम हुआ था उसमें फिगर बना के भाई साहब ऐसे पूछ लिया, ये ऐसे पेड़ दे दिया और फिर पेड़ के अंदर यहाँ पे इतना ऐसे एक उठा हुआ पार्ट निकाल दिया, पूछा कि ये क्या है, ये नोट्स हैं कि आपके एक्सटेंसनेस है, या फिर आपका रिंड रिंडगाल है, मतलब ऐसे करके जो आंसर होता है ऐसे दे दिया। तो आपको पता है जब एबनॉर्मल ग्रोथ से आपकी ज़्यादा हो जाती है, ठीक ठीक है, जैसे कि आपका मतलब कोई ब्रांच अगर कट दी जाती है यंग एज में तो आपको वहाँ पर नोट्स गांठ बन जाती है। पर आपका कोई वाउंड होता है, कोई घाव होता है पेड़ में, उसके ऊपर कुछ समय बाद जो सेल नष्ट होने के बाद वो सेल ऐसे ऐसे ऊपर बना लेती हैं, उसको हम लोग रिंडगाल का ऑप्शन देते हैं। ये था। तो ये सारी चीज़ें आपको बारीकी से देखना पड़ेगा और सिंपल चीज़ें होती हैं, मगर अगर आप उनके टर्मिनोलॉजी से नहीं हो तो क्वेश्चन गलत होने के चांसेस होते हैं। जैसे अब ये क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आता है, पर इसको लोग गलत करते हैं क्योंकि यहाँ पे वैल्यूज़ के थ्रू वो कंफ्यूज करता है। जैसे टिम्बर पीस है whose breadth and thickness exceed पचास M M but are less than twenty M M. तो अब ऐसे क्वेश्चन को एक से दो तीन बार समझ के पढ़ोगे तो क्वेश्चन सही हो जाएगा। जैसे कि ये उन्नीस परसेंट लोगों ने सही किया है। Timber piece whose breadth and thickness exceed fifty M M but are less than two hundred M M in length is called. तो उसको क्या कहते हैं, उसको हम लोग स्कैंडलिंग कहते हैं। अब आगे सारी चीज़ें हैं, इंड क्या होता है, लॉग क्या है, प्लैंक क्या होता है, पोल क्या होता है, क्वार्टनिंग क्या होता है, स्कैंडलिंग क्या होता है। तो स्कैंडलिंग में लिखा है कि this is a timber piece whose breadth and thickness exceed fifty M M. अगर कोई अगर आपका एक टिम्बर पीस है, तो वही आपका टिम्बर पीस है और इसकी ब्रीथ, ब्रीथ मतलब और इसकी थिकनेस एक्सीड कर जाए पचास एम एम से, but are length less than, मतलब ये जो मतलब ये आपकी कोई टिम्बर है ऐसे मान लीजिए, और इसकी टिम्बर की जो लेंथ है वो दो सौ एम एम है, पर इसकी जो ब्रीथ है और इसकी जो डेप्थ है पचास एम एम से एक्सीड कर जाए, उसको हम लोग स्कैंडलिंग नाम देते हैं। क्वार्टरिंग क्या होता है, स्क्वायर पीस ऑफ टिम्बर होता है, length of the side fifty M to one fifty M M, मतलब कि इस स्क्वायर साइज में आपका होता है और इसकी जो लेंथ होती है वो फिफ्टी एम एम से, लेंथ ऑफ साइड जो होती है आपकी होती है फिफ्टी एम एम से वन फिफ्टी एम एम के बीच में होती है, उसको क्वार्टरिंग कहते हैं। तो यहाँ से एक टर्म आता है स्क्वायर। तो अब क्वार्टरिंग में जब कभी क्वेश्चन बने तो समझ लीजिए कि स्क्वायर आएगा, वो स्क्वायर पीस टिम्बर कहेगा, ऐसे डायरेक्ट नहीं देगा। पोल है, it is sound long log of wood, it diameter is not exceed two hundred M M, it is also known as spar. अब पोल और स्पार एक ही बात होती है, कभी किसी का पोल होता है, कभी स्पार होता है, पर दोनों ही केसों में कहेगा कि इसकी डायमीटर आपका दो सौ एम से अधिक नहीं होना चाहिए। फिर प्लैंक क्या होता है, timber piece with parallel side it thickness less than fifty M M and with sixty fifty M M. तो प्लैंक में क्या होता है, फिफ्टी फिफ्टी एम का आता है। तो ऐसी चीज़ों को रिलेट करके पढ़ोगे तो आपकी चीज़ें हो जाएंगी। और ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, तो अब ऐसे क्वेश्चनों को आपको एक बार ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। अब लास्ट टाइम में आप जो चीज़ें अभी तक कर रखे हो वही को करना है जो आप कर रखे हो, ठीक है। तो मैं उन टॉपिक को आपके साथ डिस्कस कर दे रहा हूँ कि आप उनको भूलें ना। जैसे कि अब ये पेंट है, अगर आपने अभी तक पेंट के बारे में नहीं पढ़ा तो पेंट जरूर पढ़ लीजिएगा। पेंट से question basic basic base vehicle dryer pigment और इसके सॉल्वेंट थिनर पे ही क्वेश्चन आता है। जैसे यहाँ क्वेश्चन पूछा है कि इनमें से कौन सा not a drier in paint, paint में इनमें से कौन ड्रायर नहीं है, तो लिथार्ज है, रेड ऑक्साइड है, रेड लेड है, कॉपर सल्फेट, इसमें से कोई आपका ड्रायर नहीं होता, ठीक है। अब इसको थर्टी परसेंट लोगों ने सही किया है। अगर आप भी थर्टी परसेंट से ऊपर जाना चाहते हैं आप इसको नोट कर लीजिए कहीं पे, आपका भी सही होने लगेगा। तो घबराने वाली बात तो है नहीं है। तो ये बैट अब इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, ये क्वेश्चन बार बार आता है तो ठीक है।
अब ये क्वेश्चन एस्टिमेटिंग का क्वेश्चन है, पर ये क्वेश्चन बार बार आ चुका, बार बार आता है। जैसे कि आपको पता है इसमें क्या पूछा जाता है कि अगर आपकी कोरोगेटेड स्टील सीट है तो कितना परसेंट एक्स्ट्रा हम लोग पेंटेड सरफेस बढ़ाते हैं, फोर्टीन परसेंट बढ़ाते हैं। अगर कोरोगेटेड एस्बेस्टस सीमेंट सीट है तो बीस परसेंट बढ़ाते हैं। अब ये वैल्यू तो सबको याद रहती है, पर इन दोनों लोगों को कन्फ्यूजन होता है। भाई देखो इसमें कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है, अगर कोरुगेटेड एस्बेस्टस सीमेंट सीट है तो बीस परसेंट होगा, अगर सेमी, अगर वहीं पे कहीं सेमी आ गया तो सेमी के केस में क्या होता है आपका दस परसेंट होता है, इसका आधा, मतलब कोरू सेमी हो गया और आधा इसका, बस इतना तीन वैल्यू। अब ये तीन वैल्यू तो याद रखना एग्जाम में आ चुकी हैं, पर ये दो नई वैल्यू आई हैं, एक नैनीताल पैटर्न रूफ के लिए, एक Nainital pattern roof plain sheeting के लिए विद कोरुगेटेड सीटेड के लिए। तो प्लेन सीटिंग में दस परसेंट होता है और कोरुगेटेड में आपका पच्चीस परसेंट होता है। ये दोनों वैल्यू आई हैं, तो एग्जाम में अब आने की इनकी संभावना है। तो अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो लेकर के रख लें, काफ़ी आपके काम आने वाला है। ठीक है, यहाँ पे जो वो क्वेश्चन था उसका यहाँ पे दे रखी वैल्यू कि quantity of dryer is limited to eight percent, excess of it affect the elasticity of paint leading to flaking failure. अब ये क्वेश्चन, ये चीज़ नया है। ड्रायर क्या होता है? Dryer is use in paint for specific specific purpose as catalyst for the oxidation, polymerization and condensation के लिए यूज होता है। और क्वांटिटी अब जो आपका पेंट होता है, पेंट में आठ परसेंट से अधिक, अधिक नहीं होना चाहिए। एग्जाम्पल है litharge, lead oxide, red lead, manganese trioxide, cobalt, zinc and load lead chromate. ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं उसके अंदर। तो बस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, पर रेड रोजाना क्लास होगी, इसमें हम लोग वही चीज़ें डिस्कस करेंगे जो चीज़ें आप गलत करते हो और उनको आप रिवाइज़ नहीं करते हो, तो आपको मैं याद दिलाऊंगा कि आपको ये चीज़ करनी ज़रूर है, इसको पढ़ना है। और जो इम्पोर्टेंट जो फैक्ट हैं उनको मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा। तो आज की क्लास कैसी लगी जब ज़रूर बताइए कमेंट कर करके। मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत, take care, bye, love you.